अगर आपने रिसेंट ही बोर्ड का कोई एग्ज़ाम दिया है या फिर आने वाले समय में कोई भी एग्ज़ाम देने वाले हैं तो आपके लिए ये जानना बेहद ज़रूरी हो जाता है कि आखिर बोर्ड में कॉपियाँ कैसे चेक की जाती हैं। तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक यही होने वाला है कि बोर्ड एग्ज़ाम में कॉपियाँ कैसे चेक की जाती हैं। हम जानेंगे पूरी डिटेल्स, लेकिन आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो मेरी रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आपको लेटेस्ट EDUCATIONAL VIDEOS मिलती रहें, और इस वीडियो को अभी से लाइक और शेयर कर देना क्योंकि बाद में आप भूल जाते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। ज़्यादातर विद्यार्थियों को यह नहीं पता होता कि बोर्ड की कॉपियां कैसे चेक की जाती हैं, और इसी जानकारी के अभाव के कारण जब उनका रिजल्ट आता है तो बहुत सारे विद्यार्थी ये कहते हुए पाए जाते हैं कि मैंने तो सभी क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही दिया था, तो मेरे इतने कम नंबर कैसे आ सकते हैं। वहीं उन स्टूडेंट्स के पेरेंट्स भी अक्सर यह बात कहते हुए पाए जाते हैं कि विद्यार्थी की उत्तर पुस्तिका जांचने में टीचर ने ज़रूर कोई गलती की है या फिर कोई जल्दबाजी की है जिसकी वजह से इसके इतने कम नंबर आए हैं। तो चलिए अब हम जानते हैं कि बोर्ड के एग्जाम्स की कॉपियां कैसे चेक की जाती हैं। तो बोर्ड एग्जाम खत्म होने के तुरंत बाद सभी कॉपियां एकत्रित की जाती हैं और उन्हें बोर्ड द्वारा पहले से चयनित विभिन्न केंद्रों में चेकिंग के लिए भेज दिया जाता है। कॉपियां जांचने के लिए विभिन्न केंद्र बोर्ड द्वारा ही चयनित किए जाते हैं। बोर्ड विभिन्न स्कूलों की अनुभवी शिक्षकों की नियुक्ति करता है, यानी कि विभिन्न स्कूलों से अनुभवी शिक्षक जो होते हैं उनकी नियुक्ति की जाती है कॉपियों को जांचने के लिए, और हर शिक्षक को कॉपी जांचने के लिए प्रति कॉपी के हिसाब से कुछ पैसे भी दिए जाते हैं। कॉपियों की चेकिंग करने के लिए विभिन्न केंद्रों पर भेजने से पहले कॉपी का जो फर्स्ट पेज होता है जिस पर नाम और रोल नंबर लिखा हुआ होता है उसको हटाकर वहाँ पर एक गुप्त कोड लिखा जाता है जो कि हर विद्यार्थी के लिए अलग होता है। और इसी प्रक्रिया के द्वारा बोर्ड यह सुनिश्चित कर देता है कि विद्यार्थियों की कॉपी जांचने में टीचर कोई भी बेईमानी नहीं कर सकता। ऐसा इसलिए क्योंकि अब कॉपी जांचने वाले टीचर को यह पता ही नहीं कि जिस विद्यार्थी की वो कॉपी जांच रहा है उसका नाम क्या है, उसका रोल नंबर क्या है। तो अगर वो अपने रिलेटिव की भी कॉपी जांच रहा होगा, अपने किसी संबंधी की भी कॉपी जांच रहा होगा, तो भी वह उसमें बेईमानी नहीं कर सकता क्योंकि वहाँ पर नाम और रोल नंबर की जगह सिर्फ एक कोड लिखा हुआ है। तो इससे बेईमानी की गुंजाइश खत्म हो जाती है। प्रत्येक स्टूडेंट की कॉपी पर लिखे गए इस विशेष कोड की जानकारी सिर्फ बोर्ड अधिकारियों को होती है, बोर्ड स्टाफ को होती है। विद्यार्थियों की कॉपी जांचने वाले हर एक टीचर के लिए बोर्ड एक मार्किंग स्कीम जारी करता है। इस मार्किंग स्कीम में हर एक प्रश्न के उत्तर के लिए कुछ संकेत बिंदु यानी कि मूल बिंदु बोल सकते हैं या बोल सकते हैं वैल्यू पॉइंट ऐड किए जाते हैं, निर्धारित किए जाते हैं। जिस विद्यार्थी ने उत्तर देते समय इन सभी वैल्यू पॉइंट्स को अपने आंसर में शामिल किया है उसे ही टीचर पूरे अंक दे पाता है। उत्तर में हर एक स्टेप्स के भी मार्क्स दिए जाते हैं। तो पूरे अंक प्राप्त करने के लिए आपको यह सुनिश्चित करना होता है कि आपने उत्तर देते समय इन सभी स्टेप्स को फॉलो किया है या फिर नहीं। दरअसल किसी भी बोर्ड में, चाहे वो सीबीएसई हो, राजस्थान बोर्ड हो या फिर बिहार बोर्ड, कोई भी बोर्ड हो, उसमें हर साल आठवीं, दसवीं और बारहवीं के लाखों विद्यार्थी परीक्षा में शामिल होते हैं और बोर्ड के पास दो महीनों से भी कम समय होता है सभी कापियों को अच्छे से जांचने के लिए, अर्थात इस पूरे प्रोसेस में समय बहुत कम होता है। और जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि टीचर्स को प्रति कॉपी चेक करने के हिसाब से पैसा मिलता है, तो सभी अध्यापक अधिक से अधिक पैसा भी कमाना चाहते हैं और वो ये भी चाहते हैं कि हर एक प्रश्न अच्छे से जांच पाएं। इसलिए जो विद्यार्थी बड़े प्रश्नों के उत्तर देने में सही शीर्षक, मूल बिंदु और डायग्राम का इस्तेमाल करके उत्तर लिखता है, उन्हें पूरे नंबर मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि टीचर्स के पास काफ़ी कम समय होता है एक कॉपी को जांचने के लिए, इस वजह से अगर किसी स्टूडेंट ने बड़े प्रश्न के उत्तर देने में बड़े-बड़े पैराग्राफ्स का यूज किया है तो हो सकता है टीचर उनको अच्छे से ना जांच पाए, जल्दबाजी में वो किसी पॉइंट को मिस कर जाए और इस वजह से आपको वहाँ पर कम नंबर मिल सकते हैं। तो जितना हो सके आपको शीर्षक, पॉइंट्स और डायग्राम का यूज करना है, पैराग्राफ का यूज कम से कम करें ताकि आपको अच्छे नंबर मिल पाएँ। इसके अलावा आपने आंसर किस तरह से दिया है ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। कुछ स्टूडेंट का मानना होता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा शब्द लिखकर ज़्यादा अंक प्राप्त कर सकते हैं और ऐसा कहते हुए स्टूडेंट्स को आपने काफ़ी बार सुना होगा कि मैंने तो पूरी कॉपी ही भर दी, अब मुझे अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता। यहाँ पर मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। अगर आपको एक नंबर का क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर काम करता है, तो आपको सिर्फ उसका सिद्धांत बताना है जिसका आंसर एक या दो लाइन में हो सकता है। अगर आप इसी के आंसर में इसकी सारी प्रक्रिया, इसका सारा मैकेनिज्म बताने बैठ जाएंगे और डायग्राम बनाने बैठ जाएंगे तो इससे आपका ही टाइम बर्बाद होगा, क्योंकि जिस क्वेश्चन का आंसर एक लाइन में दिया जा सकता है, अगर आप उसी क्वेश्चन के आंसर को पूरे पेज में दे रहे हो तो इससे आपका टाइम बर्बाद होगा। मैक्सिमम आपको एक नंबर उस एक लाइन के आंसर में भी मिल जाएगा अगर आपने सही आंसर दिया है तो। और ऐसे विद्यार्थी जो ये मानते हैं कि ज़्यादा लिखने से हमें ज़्यादा नंबर मिलेंगे, वो टाइम की कमी के कारण पेपर को भी पूरा हल नहीं कर पाते और उनके काफ़ी सारे क्वेश्चन भी छूट जाते हैं। यहाँ पर आपको ये चीज़ बिल्कुल ध्यान में रखनी है कि किसी पर्सन के लिए पूरे अंक आपको तभी मिल सकते हैं जब आपने उस प्रश्न का उत्तर देते समय कम से कम शब्दों का प्रयोग किया हो और पूरी सटीक जानकारी भी दी हो, तभी आपको पूरे मार्क्स मिल सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको पूरा प्रोसेस अच्छे से समझ में आ गया होगा कि बोर्ड एग्जाम्स में कापियां किस तरह से चेक की जाती हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लेना, ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट कर लेना ताकि आपको ऐसे ही EDUCATIONAL VIDEOS के अपडेट्स मिलते रहें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, इसलिए सब्सक्राइब जरूर करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय, जय हिंद।